हाई आल, वेलकम तो ट्रिक्स आज के इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं मेडिवेल हिस्ट्री के इंपोर्टेंट एंसी क्यूज जो प्रिवियस यर यूपी असी में पूछे जा चुके हैं हम लोगों ने अब तक चार वीडियो देखा हैं पर यह पार्ट फाइव है पिछले वीडियो का लिंक आपको दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर वीडियो के एंड में फर्स्ट कोस्टिन वो अमोंग दा फॉलोइंग स्ट्रीम लाइंड दे मराथा एड्मिस्ट्रेशन आफ्टर संभाजी संभाजी के बाद किस ने मराथा एड्मिस्ट्रेशन को स्ट्रीम लाइन किया औप्शन से राजा राम, बाला जी विश्वनाथ, गंगा भाई, नाना जी, देश मुख आंसर होगा B, बाला जी, विश्वनाथ असर्शन रीजन है असर्शन, मुहम्मद बिन तुगलक इशूड अ न्यू गोल कोईन विच वस कॉल्ड दिनार बाई इबन बतूता यह करेक्ट है, इन्होंने एक नया गोल कोई इशू किया था, जिसको इबन बतूता ने दिनार कहा था रीजन दिया हुआ है, मुहम्मद बिन तुगलक वांटेट तू इशू टोकन करन्सी इन गोल कोईन्स तू प्रमोट ट्रेड वेस्ट एशिन अन नौर्थ अफ्रिकन कंट्रेज आपने अगर पिछला वीडियो देखा होगा तो यह नोटिस किया होगा कि मुहम्मद बिन त तूगलक पे कई बार कोशिन पुछा गया है और उनका यह टोकन करन्सी पे भी तो ही इशू टोकन करन्सी लेकिन दाट वस नोट इन गोल कोईन तो रीजन करेक्ट नहीं है, आंसर होगा, A is true but R is false. नेक्स्ट, Consider the following events, Rhyne of Krishnadev of Vijayanagar, Construction of Kutub Minar, Arrival of Portuguese in India और Death of Firodshad Tuglaq. Construction of Kutub Minar में पता है लगबग 1191-92 AD में हुआ था, Kutub Buddhi Naibag ने शुरू किया था और Ilthutmish ने कंप्लीट कराया था, Krishnadev और Vijayanagar, इनका राइन शुरू हुआ था, 1509-1529 में, थर्ड रूलर थे तुलूवर डानेस्टी के, पोर्तुगीज आये थे 1498 में और Firodshad Tuglaq का डेथ की डेथ हुई थी 1388 में, So 1509-1522, construction of Kutub Minar 1193, arrival of Portuguese 1498, or death of Firodshad Tuglaq 1388, So the answer will be 2431, answer is A. Agla question, match list 1 with list 2 and select the correct answer using the codes given below the list. Land administration system है, Iqtah, Jagir, Amaram, Moksha, और इधर rulers है, Marathas, Delhi Sultans, Mughals, Vijayanagar. Iqtah system शुरू किया था, Delhi Sultans ने, So A, 2. Jagir system, Mughals, B. 3. Amaram, Vijayanagar, C. 4. And Mokasha, Marathas, D. 1. A. 2, B. 3, C. 4, D. 1, answer is B. Next, which one of the following Muslim rulers was hailed as the Jagad Guru by his Muslim subject because of his belief in secularism? Options है, Hussein Shah, Jainul Abdin, Ibrahim Adil Shah, और Mahamud 2. Answer होगा, Ibrahim Adil Shah. ये बहुती एबल अडिस्टेटर भी थे. Next, Mongols अंडर चंगेज खान इन्वेड़ इंडिया दिरिंग दे राइन अफ। आसान सांचर है, इलतुतमिष के टाइम में इन्वेड किया था. Next, which among the following ports was called Babul Makkah, Gate of Makkah? Kalikat, Brooch, Cambe, Surat. Surat चे जर्णी शुरू होती थी Makkah के लिए, so Surat was called the Babul Makkah. Next, which of the following pairs is correctly matched? ये departments हैं, और इसको किस ने शुरू किया था, ये हमें correctly matched देखना है. दली सुल्सांस के द्वारा शुरू के गए departments को आप एक बर ज़रूर कवर कर लें. Medieval history का important part है. दिवाने बंदागनी, स्लेव डिपार्टमेंट फिरोच्छा तुगलक ने शुरू किया था. So the answer will be A, दिवाने बंदागनी, फिरोच्छा तुगलक. आप चाहते हैं कि मैं इन डिपार्टमेंट पे एक सेपरेट वीडियो बनाओ, तो मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताइएगा. Question number 9, assertion, Battle of Khaanva was certainly more decisive and significant than the first Battle of Panipat. Battle of Khaanva कब हुआ था, 1527 में between Rana Sangha and Babar. और first Battle of Panipat हुआ था, Ibrahim Lodi और Babar के बीच में. Decisive क्यों माना गया? क्योंकि इसके बाद मुगल रूल जो है, इंडिया में consolidate हो गया. Although first Battle of Panipat was also important, क्योंकि this marked the end of Delhi Sultanate in India. Reason दिया हुआ राना सांगा दराजपु थीरो was certainly a more formidable adversary than Ibrahim Lodi. अगर देखा जाए कि राना सांगा ने एक बार Ibrahim Lodi को हराया था, उस sense में राना सांगा जादा formidable adversary थे, enemy थे, बाबर के सामने में. In that sense, both a and r are individually true, but r is the correct explanation of a. लेकर अगर decisive और significance के मामल में देखे, तो first Battle of Panipat was as significant as Battle of Khanwa. Question number 10. Who among the following was the first bhakti saint to use Hindi for the propagation of his message? किसने Hindi का use किया था? अपने message को फैलाने में. Dadu, Kabir, Ramnand, Tulsidas. Answer is C, Ramnand. Bhakti movement भी बहुत important topic है. Next, with reference to medieval Indian rulers, which one of the following statements is correct? Alauddin Khalji first set up a separate Arits department. Khalji ने नहीं set up किया था, Balban नहीं किया था, Balban नहीं किया था. Balban introduced the branding of horses in his military. No, Khalji ने branding of horses शुरू किया था. Mohamed bin Tuglak was succeeded by his uncle to the military. Uncle नहीं succeed नहीं किया था, उनको nephew नहीं सक्सीड किया था. Firoz Tuglak set up a separate department of slaves. पिछले question में भी देखा आमने, दिवाने बंदा गी नहीं. So, option D correct है. Question ऐसे ही repeat होते हैं, आपको direct नहीं भी लेंगे, but indirectly repeat हो रहा है. Next, the motive behind Shah Jahan's bulk campaign was to secure a friendly ruler in bulk and Batsh Khan which bordered Kabul. Answer होगा A. इस सारे options correct नहीं है. वो एक buffer reason create करना चाते थे, ताकि वहाँ से secure हो सके उस reason से. इसलिए एक friendly ruler चाते थे वहाँ पे. Next, assertion. Mohamed bin Tuglak left Delhi and for two years lived in a camp called Swargdwari. Correct है. दो साल तक वो एक camp में रहे थे. At that time Delhi was ravaged by plague and many people died. पहमाइन भी हिट किया था, plague भी हिट किया था. So, this is also correct. Answer will be both A and R, correct. 14. Historian Burney refused to consider the state in India under Delhi Sultan's as truly Islamic. Islamic नहीं मानते थे Delhi Sultan's के रूल को. क्योंकि, answer होगा, Sultan supplemented the Muslim law by framing his own regulations. Sultan अपना रूल बनाते थे along with Muslim law. ऐसलिए, truly Islamic रूल नहीं मानते थे इसको, Burney. 15. With reference to Sufism in Indian history, consider the following statements. शेक अहमाद चरंदी वाजे कंटेंप्रेरी और इब्राहिम लोदी. तो शेक अहमाद चरंदी जो थे वो नक्सबंदी ओर्डर के थे और वो अकबर और जहांगीर के कंटेंप्रेरी थे. So, this is not correct. शेक नसुरुदिन चिराग दहलवी वाजर डिसाइपल और निजामुद्दीन ओलिया. This is correct. औरंग्जेव वाजे कंटेंप्रेरी और शेक सलीम चिस्ती. यह correct नहीं है. कादरी ओर्डर अफ सूफी वाज फर्स्ट इंट्रोडूजड इन इंडिया बाए शेक नियामतुल्ला एंड मकदुम मुहम्मद जिलानी. यह correct है. So, the answer will be 2 and 4 वाली. मैंने सूफी सेंट्स पे और सूफी ओर्डर पे एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है. आप उसको जरूर एक बार देख लें. Question number 16. Assertion. Emperor Akbar marched towards Afghanistan in 1581 with a huge army. यह correct है. Afghanistan marched किया था. He was on his way to reclaim his ancestral country of Fargana in Central Asia. यह कहीं भी mention नहीं है कि he wanted to reclaim Fargana. So, A is true but R is false. Next. Assertion. Shah Alam II spent the initial years as an emperor far away from his capital. Correct है. There was always a lurking danger of foreign invasion from the Northwest Frontier. यह reason correct नहीं है क्योंकि foreign invasion की डर से वो नहीं दूर रहे थे. वो दूर रहे थे क्योंकि Nazeep Khan जो रोहिला के थे वो बहुत पावफूल हो गय थे Delhi में. उनके फियर से ही वो देली से दूर रहे थे. Not due to foreign invasions. So, A is true but R is false. 18. Marathas emerged as the strongest native power in India after the decline of Mughal Empire. This is true. Reason. Marathas were the first to have a clear concept of United Indian Nation. यह correct नहीं है. ऐसा कोई concept नहीं developed किया था और इसकी वज़े से इनको क्रिटिसाइज भी किया जाता है. So, A is true but R is false. Question number 19. Consider the following statements about Sikh Gurus. Banda Bahadur was appointed as the military leader of the Sikhs by Guru Teg Bahadur Ji. यह correct नहीं है. Banda Bahadur को यह पॉइंट किया था. Guru Gobind Singh Ji नहीं as a military leader. Guru Arjun Dev became the Sikh Guru after Guru Ramdas. True. Guru Arjun Dev gave Sikhs their own script Guru Mukhi. This is also correct. So, the answer will be 2 and 3. Last, when Rajabudhyar founded the Kingdom of Mysore, who was the ruler of the Vijayanagar Empire? Sadaasiv, Tirumala, Ranga 2, Venkata 2. Answer is D. Venkata 2. So, this was all for today. If you have a problem with medieval history, if you have a problem with medieval history, you have a problem with several things, then the best way is to cover the previous questions because the questions are repeated directly, or indirectly. I hope that the video is good. Please like this video. Please like this video. Please like this video if you like this video. Please subscribe to the channel. Thank you for watching. Have a nice day.